असलाम अलेकूम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद कफी हो आप सब खैरियस से होंगे आज हम बनाएंगे आज के नस्टे में ब्रेट टोस्ट तो चल लिए फ्रेंड्स कैस तरह बनाएंगे देखेंगे सबसे पहले मैंने यहां पर एक तवा रख लिया है तवे में मैंने तीन स्पुन तक का तेल और चार से पांच लस्ट की कलियां को चोटे चोटे पीसे करके डाल दिया है मैंने और दो प्यास कट करके डाल देंगे और प्यास को मैंने इस तरह लंब्या कड करके कट किया है आप चाहे तो बारी गी कट कर सकते हैं फ्रेंड्स और प्यास और लस्टन को अच्छे से पुनने के बाद मैं यहां पर डाल रही हूँ हरी मिर्स चाथ और एक टमाटर थोड़ा हर्या धनिया डाल देंगे डाल कर अच्छे से हम सारी चीजों को भून लेंगे तब वे में बनाने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हैगा और अच्छे से प्याज और टमाटर गल जाएंगे अल्टी पल्टी करते हुए हमें ये सारी चीजों को भून लेना है अच्छे से भूनने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ी हल्दी पोडर डाल रही हूँ और थोड़ा मिक्स करतेंगे हम अब हम इसमें थोड़ा नमक डाल देंगे जितना मसालों को लागेगा उतना नमक अंदा से दाल दीजेगा दालने के बाद हम मैंसे अच्छे से मिक्स करके एक बरतन में निकाल लेंगे फ्रेंड्स बस इतना ही बहुत ही सिंपल तरीके से इस तरह बना कर देखे आपको बहुत ही पसंद आएगा और बहुत मज़ेदार रहेगा इस तरह का मसाला इसके पहले वाले वीडियो में मैंने और मसाला टोस्ट भी बनाई हूँ आप चाहे तो वो भी देख सकते हैं मेरे चानल में मौझूद है बेकरी स्टेल टोस्ट मैंने बनाई थी अब मैं इसे थोड़ा ब्रेट को हम प्रोस्ट कर लेंगे और पलेट के देखिए इसके उपर मैं थोड़ा मि डालीएगा अच्छे से मियोनिस लगाने के बाद मैं यहाँ पर ठोड़ा टामाटो सास लगाऊंगी अच्छे से लगाने के बाद जो हम मसाला तयार करके रखे थे उसे दाल कर इसके उपर ही एक मिनिट तक का ऐसे ही दब्बे रखे तो बहुत अच्छा हमारा ब्रेट टोस्टे बनके तयार होगा इस तरह सारा मसाला हम सेट कर देंगे इसके उपर तो कितने चल्दी हमारा नास्टा बनके तयार हो चुका था प्रेंट्स आप भी आपके घरों में ज़रूर से इस तरह एक बार बना कर देखे आपको बहुत ही पसंद रहेगा तो दीखे हमारा ब्रेट टोस्ट आप बनके तयार हो चुका है और एक बर्तन में इससे मिकाल लेंगे आप हमारा नास्टा बन के तयार हो चुका है अगर आपको मेरी आज की ये नास्टे वाली रिसीपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स फिर मिलेंगे नेक्स्टी वीडियो में जब तक के लिए अल्ला हाफीज